अब जो सिरीज में आपके सामने लाने जा रही हूँ इस सिरीज का नम जेट डानेस्टी है ये सिरीज लेटेस्ट रिलीज हुई है और बहुत ज़ादा नाम कमा रही है और ये आपको ज़रूर पसंद आएगी सो एपिसोड की शुरुवात में हमें हैंग्स ओफ फैन और लिन कुइंग्यू नाम की दो बच्चे आपस में फाइट करते हुए दिखाये जाते हैं ये दोनों गाउं में रहते हैं और आपस में लडाई कर रही हैं क्योंकि हैंग्स ओफ फैन सतानवे बार हार चुका है और ठानने वारी वो इसे जीतना जाता है लिन कुइंग्यू बड़ी असानी सेुसे हर बार हमें नहीं मानता और इसे बार बार घानने के बाद भी फिरसे उसे मैच के लिए ललकार देटा है और उनकी लडाई देखकर आसपास के सारे बच्चे बच्चे हसने लगतें लड़ते लड़ते वो लोग एक टेंपल में पहुँच जाते हैं और वहां भी सब हैंज आउफ एंड के उपर हसने लगते हैं क्योंकि वो थकान के मारे सही से चल भी नहीं पा रहा था लेकिन फिर भी लिन्कुंग्यू को चन्नाती दे रहा था वो फिर से आपस में लड़ाई करने लगते हैं और लिन्कुंग्यू इस लड़ाई को मजाक में ही ले रहा था लेकिन अचानक वो बहुत गुस्से में आ जाता है और अपनी तलवार से गुस्से में हैंज जयावफान पर हमला कर दीता है और फिर उसकी तलवार हड़ा कर उसकी करदन को अपने तलवार से गुढ़ने लगता है और उसे कहता है कि क्या तुम अप इज़द नहीं छोड़ोगे जब हन मना करता है तो वो उसे जान से मारने ही वाला होता है कि तब ही वहां मंदिल का प्रीस्ट आकर उसे रोक लेता है एक तम लिन भी होश में आता है और हैरान हो जाता है कि वो अपने दोस्त के साथ भला ये क्या कर रहा था मौंग उनको डानता है और कहता है कि अगर मैं ना आता तो दूम इसे मार ही चुके होते लिन फिरहन को वहाँ से ले जानी लगता है अब जयान अपने घर चला जाता है और उसकी मौंग उसे अपने डाट को भी ले जाने को कहती है लेकिन Zan Akila अपने आप ही जानने लगता है वो टेंपल में मौंग के लिए खाना लेकर जा रहा है अब मौंग जो कि टेंपल में बैठे थे और आस्मान में किसी अन्होनी के होने का अन्नुभव होता है और वो तुरण बार जाते हैं वही जान जो टेंपल की तरफ आ रहा था उसकी तरफ कोई ब्लाक शैडो आती है और तब ही फिर मॉंग को शैडो को नोडस करके उसे मारने के लिए आगे दोड़ते हैं और जान को बचा लेते हैं मॉंग शैडो को डाटे हुए कहते हैं कि आखिर तुम शातान कौन हो जो एक बच्चे को अपने शिकार बना रहे हो वो शैडो जब मॉंग पर भी हमला करने लगती है तो मॉंग भी अपनी पार का यूज करके शैडो पर हमला कर दीती है मॉंक माशिल लाट्स में एक्सपर्ट हैं और वो शाडो मैन अपना असली रूप ले लेता है और दोनुं के बीच अपने अपने वाइट चुरू होने लगती है जिसमें मॉंक असानी से उसे हरा रहे होते हैं वो आदमे फिर अपनी पार का यूज करता है और उसके पास इविल पार्स हैं मॉंक उसको देकर गुषा करते हुए कहते हैं कि आगर इस इविल को प्राक्टेस करने की तुमारी हिम्मत कैसे हुई मॉंक फिर अपने आइकानिक पार का यूज करते हुए उस पर हमला करती है आत्मी भी डाग पास को सामन करके उन पर हमला करता है और दोनों की बार आपस में टकरानी लगती है जिसमें मौंग कमजोर बढ़ते हुए नजर आती है और फिर आत्मी आगे बढ़कर मौंग को जोरदारपन से घाल कर देता है और कहता है कि वो चीज मुझे दो वरना मैं तुमें मार दूँगा मौंग कहता है कि मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था कि तुम उसके पीछे पड़े हो इविल मन फिर अपनी पार को सामन करके मौंग को मौत के घाल उतारने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन तभी मौंग खड़ा होकर अपनी बुद्ध हन वाली फॉर्मेशन को क्रियेट करते हैं और एके करके सारे हन इविल मन पर छोड़ देता है और इविल मन की वो पार जो उसने अभी समन की थी वो खत्म हो जाती है इविल मन फिर एक घर की छट पर चड़कर अपनी तलवार निकालता है और इस पर कुछ चांटिंग कर देता है जिसमें से बिशलिया निकलने लगती है मौंग इस तरह की पार को दे कर हैरान है और वो सोच में बढ़ जाता है कि क्या यही पार अफ़ता हो इसम है वो फिर अपनी तलवार से मौंग पर हमला कर देता है और फिर मौंग भी अपनी फॉर्मिशन को क्रियेट करता है और उसकी फॉर्मिशन से इतनी जादा उर्जा निकलने लगती है कि उसकी पिछली इस उर्जा के सामने मंदी पढ़ जाती है और ये उर्जा उसको दूर फेट डाती है जान ही सब देख रहा था इविल मैंटर कर वांसे तुरन भाग जाता है लेकिन जाते जाते वो ये भी कहता है कि मैं लोटकर जरूर आउंगा मौंग भी इस लड़ाई से इतना खायल हो चुका था कि उसके मुँसे खुन निकलने लग जिया था लेन और जान भी इनकी लड़ाई की उर्जा से भेहोश हो गए थे और मौंग इनको पेड़के किनारे बैठाता है और कहता है कि अगर ये दोनों लड़के शैड़ो के हाथ में पढ़ जाते तो पता नहीं क्या होता जो मेरी बहुत पुरानी भुद्धिजम और तावसन को प्राक्टिस करने की इच्छा थी वो मैं चाहता हूँ कि जल से जल पूरी हो वो फिर अपने भगवान को याद करते है लेकिन तभी वो अपने हाथ में शैड़ो का जहर देखता है और समझ आता है कि आज से तीसरे दिन उसके मृत्यू हो जाएगी वो फिर जनक की नफ्स चेक करता है और उसको हील करने की कोशिश करता है वो कहता है कि तुम अपने दोस के भी जिनता मत करो तुम्हारा दोस भी ठीक हो जाएगा और तुम अब सीधे सुभा ही उठोगे वो फिर उससे पूछता है कि आसपास तुफान आ रहा है तो तुम यहाँ इतनी राग को क्या कर रहे हो जिस पर जान बताता है कि मैं आपके लिए खाना लाया था यह सुनकर मौंखुष हो जाता है और कहता है कि अब मैं समझ क्या हूँ यह सब बुद्धा की इच्छा है और ऐसा होगा यह पहले ही भाग्यम में लिखा जा चुका था वो फिर उसे बताता है कि लाउना स्पिरिचल प्राक्टिस का एक सैथ है उसे कोई भी सीख सकता है क्या तुम उसे सीखना चाहोगे जैन ने स्पिरिचल प्राक्टिस के बारे में पहले कभी नहीं सुना था इसलिए वो पूछता है कि आगे स्पिरिचल प्राक्टिस क्या होता है जिस पर मौंग बताता है कि ये सांस लेने और छोडने की टेकनीक है इसे तुम स्ट्रॉम हो सकते हो ये सुनकर जान खुश हो जाता है लेकिन मौंग बताता है कि लेकिन तुम में बुझे कुछ प्रामिस करना होगा जो मैं तुम्हें सिखाऊंगा तुम्हें इसके बारे में कभी किसी को कुछ नहीं बताना है उनको भी नहीं जो तुमारे सबसे करीब हो क्या तुम ये कर सकते हो जान कहता है कि मैं समझ क्या फिर मौंग कहता है कि तुम्हें दिन में सिर्फ एक ब्रेक लेना है और तुम्हें कभी भी किसी और के सामने प्राक्टिस नहीं करनी है तुम्हें सिर्फ रात में प्राक्टिस करनी है क्या तुम ये कर सकते हो और सबसे important बात जब तक life और death का सवाल ना आ जाये तुम्हें इस गल का कभी यूज नहीं करना है मौंग फिर उसे बताता है कि अब सर्फ मेरे मरने में तीन दिन रह गए है अगर तुम्हारी चान कभी खत्रे में आये तो तुम व्यर्ड नाम के आदनी के पास जाओ कर help ले लेना और उसे कहना कि तुम्हें पूजी और शेंग ने तैनियन टेंपल से उसे डूनने के लिए भीजा है वो फिर उसे एक बीट देता है और कहता है कि तुम्हें इसकी हिफासत करनी है जब तुम सेटल हो जाओ तो कोई पवित्र घाटी देखना और इसे उसमें फिंक देना जैन के मन में कई सारे सवाल थे लेकिन मौंक उसे उची आवास में पूछता है कि क्या तुम समझ गए और जो नाम मैंने अभी तुम्हें बताया कभी भी किसी और के सामने उन नामों को अपने मुँ पर मत लाना अब मौंक दुखी होते हुई कहता है कि मुझे नहीं बता कि अब हम कभी मिलेंगे या नहीं अब फिर वो उसे सान कहकर बुकारता है और कहता है कि तुम मुझे मास्टर का हो ताकि हमारे रिलेशनलस थापिर दो सके जैंग उटनों पर बैठकर उनको ग्रीट करके मास्टर कहता है और फिर उनके पीछे पीछे चल पड़ता है और फिर अगली सुबा लिन की आंके खुलती है और उसे अपने बगल में जैंग सोता हुआ देखता है वो उसे उठाता है और जैंग उठते ही मास्टर शीफू कहता है लिन कहता है कि कौन मास्टर शीफू अकिर तुम क्या कह रही हो और यहाँ चल क्या रहा है वो दोनों फिर गाउं जाने लगती है लेकिन वहाँ हर जगे सिर्फ तबाही ही तबाही मजी हुई थी ये देखर दोनों काफी परेशान हो जाते हैं लिन को अपने सैकिन अंकल दिखते हैं जो काफी जादा घबराए कि जब लिन उनके पास जाता है तो वो लिन को भूत समझकर वहां से भागने लगते हैं। जन टेंशन लेते हुए फिर अपने घर की तरफ जाता है और उसे रास्ते में कई सारी लाशे दिखती है। वो फिर अपने घर देखता है और वहाँ वो जो देखता है उसे देखकर उसके होश उड़ जाते हैं जिसके बाद ये एपिसोड पर यहीं कत्म हो जाता है